How are you all? So we were doing your second chapter of mathematics, numbers from 1 to 9 and today we are going to do make the collection equal, okay? सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ, उसमें आपको क्या करना है? यहाँ पे आपको left-hand side में कुछ columns दे गए हैं और right-hand side में भी कुछ columns दे गए हैं, round boxes हैं, है ना? और दोनों boxes में, left and right side, same-same shape है, है ना? जैसे यहाँ पे triangle-triangle, circle-circle, square-square, star-star, moon-moon, है ना? same-same shape है ना? पर उनका जो number है ना, बेटा, वो different है जैसे कि यहाँ पे, अगर आप left side पे गिनेंगे, तो triangles को अगर हम count करेंगे So 1, 2, 3, 4, 5, 6, how many triangles are there? Here, 6 triangles, right? अब यहाँ पे count करो, 1, 2, 3 triangles are there, how many triangles are there? 3 triangles are there, है ना? हमको क्या करना है? हमें यहाँ पे जो कम triangle हैं, कितने कम triangle है? यहाँ पे 6 हैं, यहाँ पे 3 हैं So 6 में से 3 गया क्या बचा? 3, है ना? So 3 triangles आपको यहाँ पर और draw करने हैं और क्यूं draw करने हैं आपको 3 triangle और? ताकि दोनों boxes में number of triangles become equal, ओके? अब दिखिए, यहाँ पे भी 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 triangle है ना? और अब यहाँ पे दिखिए, 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो आपको क्या करना है बेटा? जिस box में कम shape होना, उतनी आपको extra draw करके दोनों को बराबर कर देना है, ठीक है? यहाँ पे 6 थे, यहाँ पे 3 थे, हमने 3 और बना दिये, और अब दोनों boxes में बराबर हैं equal number of triangles are there, ठीक है? next देखते हैं, next में आपको यह circles नजर आ रहे हैं यहाँ पे circle है, 1, 2, how many circles are there? 2 circles are there, अब यहाँ पे count कीजिए, 1, 2, 3 and 4, how many circles are there? 4 circles are there, right? तो यहाँ पे कितने extra circles हैं, 4 में से 2 गया, 2 तो इसमें कितने circle कम हैं, 2 circle कम हैं, बाजू वाले की comparison में तो यहाँ पे आप 2 circles और draw कर दोगें, अब कितने हो गए? अब यहाँ पर 1, 2, 3, 4 circles are there, and on the right hand side भी 1, 2, 3, 4 circles are there बात समझा गई, एक box में कम है, एक box में ज्यादा है, हमें जितने कम हैं उतने draw करके दोनों को बराबर कर देना है, we have to make the collection equal, ठीक है? next देखिए, next में squares हैं, 1, 2, 3, 4, 5 कितने squares हैं यहाँ पे? 5 square है ना? right side पे देखिए, 1, 2, 3, 4 how many squares are there? 4 squares are there, है ना? तो इसमें कितने कम हैं? यहाँ पे 5 है, यहाँ पे 4 है so, एक का difference है ना? 5 में से 4 गए कितने बचे? एक बचा ना? 1 square is less so, 1 square हमने draw कर दिया अब हो गए दोनों तरफ 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ पे 5 हैं, यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ पे भी 5 हो गए now both the collections are equal, है ना? अब next देखिए, next picture में star है let us count the stars 1, 2, 3, how many stars are there? 3 stars are there on the right hand side 1, 2, 3, 3 तो हो गए and 4, 5, यह दोनों extra हैं पहल तो हम यहाँ पे लिख देते हैं, 5 ठीक है? अब कितने extra है? यहाँ पे 3 हैं, यहाँ पे 5 हैं so 5-3 होता है, 2 है ना? so इस वाले box में आपको 2 stars और draw करने पड़ेंगे 1 2 ठीक है? अब यहाँ पे star count करो 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 दोनों तरह 5, 5 star हो गए, that is equal ठीक है? लास्ट पेक्चर में देखिए, moon बने हुए है 1, 2, 3, 4 how many moons are there? 4 moons are there next में देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6 7 moons are there how many moons are there? 7 moons are there अब 7 में से 4, आप minus करेंगे तो क्या आएगा? 3 आएगा क्या आएगा? 3 आएगा यानि कि यहाँ पे 4 moons हैं यहाँ पे 7 moons हैं और इस वाले circle में 3 moon extra हैं और इस वाले circle में 3 moon कम हैं 3 moon जो कम हैं वो आपको draw करने पड़ेंगे क्योंकि हमें दोनों को equal करना है 1 moon 2 moon and 3 moon हमने draw कर दिये अब वापिस एक बार count कर लेते हैं confirm करने के लिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 अब यहाँ पे भी 7 moon हो गए और यहाँ पर भी 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 1 moon हो गए आपको बेसिकली पहले count करके लिखना था कितनी कितनी shapes हैं और फिर आपको दोनों boxes में number of shape जो थी उनको equal कर देना था और equal हमने कैसे किया जिस side कम shape थी उतनी ज़्यादा shape हमने draw कर दी ठीक है इस तरह से आपको यह करना है So this is given on page number 15 of your book